नमस्कार, The News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कमलेश्वरी साहू। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। पटना में पुरानी पानापुर घाट पर शुक्रवार की सुबह पीपा पुल पर रेलिंग तोड़ते हुए एक पिकअप वैन गंगा नदी में गिर गई। हादसे में 11 लोगों के डूबने की बात सामने आई है। वहीं अब तक 9 लोगों के शवों को बरामद किया जा चुका है। बता दें कि पिकअप वैन पर सवार एक ही परिवार के सभी लोग अकिलपुर के दानापुर के चित्रकूट नगर आ रहे थे। बताया जा रहा है कि अकिलपुर निवासी राकेश कुमार का 21 अप्रैल को तिलक समारोह था। तिलक खत्म होने के बाद सभी अपने दानापुर स्थित घर आ रहे थे। इसी बीच यह दर्दनाक हादसा हो गया। इधर वैन के नदी में गिरने की खबर मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस व गोताखोरों को बुला लिया गया। एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीम को राहत कार्य में लगाया गया है। बता दें कि पटना के कई थानों की पुलिस मौके पर पहुंची है। हादसे के दौरान पिकअप वैन की छत पर सवार तीन लोगों ने कूदकर अपनी जान बचा ली। वहीं तीनों में सुजीत कुमार सिंह, मनोज सिंह और किताब राय शामिल है। सुबह के छह बजे हुए इस हादसे के बाद सैकड़ों लोगों की भीड़ मौके पर जमा हो गई। पिकअप वैन को गंगा में समाते देखकर पुल पर हंगामा मच गया। आनन फानन में स्थानीय लोगों को बचाव में जुटाया गया। वहीं प्रशासन को भी सूचना दी गई। इसके बाद एसडीआरएफ और एनडीपीआरएफ की टीम मौके पर पहुंचकर बचाव में जुटी हुई है। गोताखोरों ने गाड़ी को गंगा नदी में ढूंढ निकाला। इसके बाद पिकअप वैन को क्रेन के जरिए नदी से बाहर निकाला गया। खबरों में फिलहाल बस इतना ही। आगे की अपडेट्स के लिए बने रहिए The News के साथ। नमस्कार।